Social anxiety होती है। Social Anxiety का मतलब क्या होता है कि लोगों से, लोगों को फेस करने में हमें बहुत ज़्यादा डर लगता है, लोगों से बातचीत करने में हमें बहुत ज़्यादा डर लगता है। कहीं पे भी ऐसी सिचुएशंस होती है जहाँ पर बहुत सारी भीड़ हो, जहाँ पर बहुत सारे लोग हो, वहाँ पे लोगों से मैं बात नहीं कर पाता। जब भी मैं बात करने की कोशिश करता हूँ, हाथ पाँव कांपने लगते हैं, दिमाग के अंदर थॉट्स ही नहीं आते, एकदम ब्लैंक जैसा हो जाता हूँ। ऐसा लगता है कि जो बात करने के लिए रिक्वायर्ड थॉट है वो रिक्वायर्ड थॉट मेरे अंदर आ ही नहीं रहा, टोटली ब्लैंक। और फिर मैं जब दूसरे लोगों को देखता हूँ कि यार दूसरे लोग कितने मज़े से बात कर रहे हैं, कितनी मस्ती से बात कर रहे हैं, तो मुझे खुद के ऊपर ऐसे गिल्ट फील होता है कि यार लोग कितने अच्छे से बात कर लेते हैं, मैं अच्छे से बात नहीं कर रहा, भगवान ने मुझे ऐसा क्यों बनाया, लोगों को तो इतना स्ट्रांग बनाया। और मैं बात क्यों नहीं कर पाता, क्योंकि मुझे हर वक्त ये डर लगता रहता है कि मैं अगर कुछ बोलूँगा तो कहीं मैं कोई गलती तो नहीं कर दूंगा, या मेरा फेशियल जो एक्सप्रेशन है वो तो सही है ना, लोगों के पास तो कितनी अच्छी स्किल्स है इस कारण वो ये बोल लेते हैं, या फिर लोग मेरे मजाक तो नहीं उड़ा देंगे, या लोगों को लगेगा कि देखो कैसा बेवकूफ़ इंसान है जो इतना ज़्यादा बोल रहा है। तो मैं जो कम्युनिकेट नहीं कर रहा, मैं लोगों के साथ में जो बातचीत नहीं कर रहा, ये बातचीत नहीं करने के पीछे का कारण क्या है? मेरा डर। जो मुझे जो रिजेक्शन का जो फियर फील होता है, पास्ट में हो सकता है ऐसे इंसिडेंट्स रहे हो, या फिर किसी और को मैंने अपने सामने सोशल सिचुएशंस के अंदर रिजेक्ट होते हुए देखा हो, उसके बारे में मैंने सुना हो, या फिर मेरे साथ में कुछ पर्सनल एक्सपीरियंसेस ऐसे रहे हो जहां पर मान लो मेरी हंसी उड़ गई हो, तो मेरा जो उस हंसी वाला जो इवेंट है, उस इवेंट को मैं कंटिन्यूअसली हर जगह पे क्या कर रहा हूँ, जनरलाइज करते चले जाता हूँ कि यार हर जगह कहीं पे भी मैं लोगों के पास मिलूंगा, लोगों से बातचीत करूंगा तो वो मेरे बारे में हंसी उड़ाएंगे, वो मेरे बारे में गलती करेंगे, वो मेरा मजाक उड़ाएंगे। और फिर जो लोग अगर मेरे सामने कोई हंसता हुआ भी मुझे दिख जाए, गलती से अगर हंसता हुआ दिख गया, या फिर दो लोग आपस में बात कर रहे हैं और मैंने उनको बात करते हुए सुन लिया, तब मेरे दिमाग में ऐसे थॉट चलता है कि वो तो मेरे बारे में ही बात कर रहे हैं और वो मेरे बारे में कुछ नेगेटिव बात कर रहे होंगे, और क्योंकि अभी जैसे मैंने यहाँ पे कोई एक्ट किया है, वो इनको लगा होगा कि ये बेवकूफ़ की तरह एक्ट कर रहा है, तो इसी बारे में ये चर्चा चल रही होगी, जबकि हमें पता नहीं है कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं, उन्होंने हमको बताया नहीं। यहाँ पर हम दो सबसे बड़ी मिस्टेक कर रहे होते हैं। एक सबसे बड़ी मिस्टेक तो जो हमारे नेगेटिव एक्सपीरियंसेस होते हैं पास्ट के, उन सीधे एक्सपीरियंसेस को जनरलाइज कर रहे होते हैं कि वहां ऐसा हुआ था या उसके साथ ऐसा हुआ था इसलिए मेरे साथ भी यही होगा। एक तो ये जनरलाइजेशन कर रहे होते हैं। जनरलाइजेशन की वजह से जो नॉर्मल सिचुएशन है वो भी हमारे लिए एबनॉर्मल सिचुएशन में कन्वर्ट हो जाती है, जो नॉर्मल सिचुएशन है वो भी हमारे लिए एबनॉर्मल सिचुएशन में कन्वर्ट हो जाती है। और दूसरी सबसे बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं माइंड रीडिंग की। माइंड रीडिंग का मतलब क्या है कि लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है वो हमें पता चल जाता है, लोग हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं, लोगों के दिमाग में किस तरह का थॉट चल रहा है वो हमें पता चल जाता है। इसको हम बोलते हैं माइंड रीडिंग। लोगों की हंसी है, हमने उस हंसी का अपने दिमाग में मतलब निकाल लिया, ये तो मेरी ही बात को सोच के हंस रहे हैं, ये तो मेरी ही बात के ऊपर हंस रहे हैं।
ये जो पार्ट है, इस पार्ट को हम माइंड रीडिंग बोलते हैं। तो इस जनरलाइजेशन की वजह से और माइंड रीडिंग की वजह से हम फिर लोगों से इंटरेक्ट नहीं हो पाते, क्योंकि हमें हमारे दिमाग के अंदर एकदम रियलिटी बन चुकी होती है कि सच में इस बार गड़बड़ होगा और लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे। तो ये दोनों चीज़ें इतनी ज़बरदस्त रियलिटी क्रिएट कर देती है कि हमारी इच्छा है कि हम लोगों के साथ में बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी हम बातचीत नहीं कर पाते। तो अगर हम चाहते हैं कि हम जनरलाइजेशन और माइंड रीडिंग इस दोनों प्रोसेस को ब्रेक करें, इन दोनों साइकिल्स को हम ब्रेक करें, तो उसके लिए हमें हम अपने आप को एक्सपोज करना शुरू करना पड़ेगा। एक्सपोजर का मतलब क्या है कि जो भी हमें सिचुएशन मिलती है, जो भी सोशल सिचुएशंस मिलती है, उन सोशल सिचुएशंस के अंदर हम अपने आप को एक्सपोज करें। वहां पर जो भी लोग हैं उन लोगों से थोड़ा-थोड़ा कम्युनिकेट करना स्टार्ट करें। अच्छा, शुरुआत में हम एक पर्सन के साथ थोड़ा भी, जो भी आप दोनों के बीच में कोई कॉमन टॉपिक है, उस कॉमन टॉपिक को लेकर थोड़ा बहुत डिस्कशन करिए, फिर थोड़ा दो तीन लोगों के बीच में जाकर डिस्कशन करिए, फिर चार पांच लोगों के बीच में डिस्कशन करिए। अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स करिए। जब भी आप अपनी सोशल सिचुएशंस में जाते हो जहां पे आपको लोगों को फेस करना होता है, उस समय अपने आप को फुल्ली रिलैक्स करिए, क्योंकि अगर आप अपने आप को रिलैक्स नहीं करते तो उस समय हमारा दिमाग ब्लैंक हो जाता है, क्योंकि उस समय हमने जो कुछ भी सीखा हुआ होता है वो हमारे किसी भी काम नहीं आता, तो हमारा दिमाग पूरी तरह से ब्लैंक हो जाता है। तो उस ब्लैंक को रोकने के लिए हम सबसे पहले अपने आप को रिलैक्स करें, अपने आप को पूरी तरह से शांत करें, अपने आप को अच्छे से अफर्मेशंस दीजिए कि मैं किसी भी चीज़ से नहीं डरता और जो भी है ये पास्ट के जो एक्सपीरियंसेस हैं उनको मैं जनरलाइज नहीं करूंगा और ना ही मैं लोगों को माइंड रीड करूंगा। उनके दिमाग में क्या चल रहा है मुझे नहीं पता, वो मेरे बारे में अच्छा ही सोच रहे हैं। फिर मैंने अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स किया। रिलैक्स करने के बाद में मैंने अपने आप को एक्सपोज किया, मैंने लोगों के साथ में बातचीत करना शुरू किया, ऑफिस के अंदर बातचीत करना शुरू किया, मेरे अगर पड़ोस में है तो पड़ोस में मैंने बातचीत करना शुरू किया, कुछ कॉमन टॉपिक्स है उन कॉमन टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन करना शुरू किया। तो जैसे जैसे मैं अपना एक्सपोजर बढ़ाता हूँ, जब भी हम एक्सपोजर करते हैं तो उस एक्सपोजर से बेनिफिट क्या मिलता है कि जो हमारे इल्यूजन्स बने हुए होते हैं लोगों को लेके कि लोग मेरे बारे में कुछ नेगेटिव सोच रहे होंगे, लोगों के दिमाग में कुछ गलत चल रहा होगा, ये जो इल्यूजन्स है ये इल्यूजन्स ब्रेक होते हैं जब भी आप अपने आप को एक्सपोज करते हो। क्योंकि जब आप लोगों से बात करते हो तो पता चलता है कि यार लोग तो मेरे बारे में सोच ही नहीं रहे, लोगों को तो मुझसे पड़ी नहीं है, इस दुनिया में किसी को आपसे कोई नहीं पड़ी, आप ही पूरे दिन सोचते रहते हो, हम पूरे दिन अपने आप ही सोचते रहते हैं लोगों के बारे में, लोगों को किसी की नहीं पड़ी, उनके खुद के इश्यूज इतने ज्यादा है कि उनको क्या पड़ी कि वो आपकी लाइफ के बारे में सोचे या आपके बारे में सोचे। लेकिन हम जब उनसे बात करते हैं तब पता चलता है कि यार वो तो मेरे बारे में सोच ही नहीं रहे थे, ये तो मैं ही सोच सोच के सोच सोच के मैंने इतना बड़ा गुब्बारा फुला लिया। जैसे ही मैं उनसे बात करता हूं वो गुब्बारा फूटता है, मेरे दिमाग में रियल थॉट जाते हैं, धीरे धीरे मैं अपने एक्सपोजर को बढ़ाता हूं और जितना मैं एक्सपोज करूंगा उतना ही मेरा डर कम होता चला जाएगा। यहां पर यह विशेष तौर से ध्यान रखिएगा, एस्केपिज्म कभी भी यूज मत करें। अगर आप अपने सोशल फियर को मिटाना चाहते हैं, अगर आप अपनी सोशल एंजाइटी को मिटाना चाहते हैं तो एस्केपिज्म कभी भी मत करिएगा। एस्केपिज्म का मतलब क्या है कि जहां डर लगता है हम उस सिचुएशन से भाग लेते हैं। जहां पे भी डर लगता है, अगर मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो जाएगा, मैं वहां से भाग लेता हूं, उस मौके को छोड़ देता हूं। याद रखिएगा, जहां पे भी डर लगता है ना वो मौका है आपके लिए। जहां पे भी आपको फियर पैदा होता है ना वो मौका है कि आप अपने डर को खत्म कर सकते हो। उस सिचुएशन के अलावा ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है जो आपके डर को खत्म कर दे।
वही सिचुएशन जहां आपका फियर है, जहां आपका फियर पैदा हुआ है, उसी सिचुएशन में ही आपका फियर खत्म होगा। इसलिए स्केपिज्म कभी भी मत करें, स्केपिज्म आपके डर को लगातार बढ़ाएगा। स्केपिज्म कम करें, एक्सपोजर को बढ़ाएं, रिलैक्स करें और इंटरेक्ट करें लोगों के साथ में। तो हम हमारे जो सोशल एंजाइटी का जो फियर है वो धीरे धीरे हम अपना पूरा फियर कम कर लेंगे। और इसको कम करने में हमें हो सकता है चार महीने लगे, छह महीने लगे, आठ महीने लगे। इसको हम टाइम बाउंड ना करें, बस हम प्रैक्टिस करें। हम हमारे लाइफ का एम बनाएं कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने आप को एक्सपोज करूंगा, मैं अपने आप को ठीक करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कितना ही टाइम क्यों ना लगे।